हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम क्लास थर्ड की EVs worksheet नंबर 88 बी करेंगे। डेट है इसकी 7 अक्टूबर 2021। ये worksheet आपके टेक्स्ट बुक लुकिंग अराउंड के unit two the plant fairy से ली गई है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet. उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा। तो देखते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, आप सभी ने अपने आसपास बहुत से पौधे तो देखे ही होंगे। क्या आपने कभी किसी को पौधे लगाते हुए देखा है? एक पौधे को लगाने से पहले मिट्टी में बीज को डाला जाता है और धीरे-धीरे सूरज के प्रकाश और पानी की मदद से वह पौधा बड़ा हो जाता है। कुछ पौधों में फूल उगते हैं और कुछ में नहीं उगते। आइए बच्चों, आज हम पौधों से जुड़ी कुछ जानकारियां प्राप्त करते हैं। ठीक है, सो आपका प्रश्न एक है, बच्चों जिस प्रकार हम शरीर, हमारे शरीर में विभिन्न अंग हैं, उसी तरह पौधों के भी अलग-अलग भाग होते हैं। पौधों के विभिन्न भागों को दर्शाते हुए एक चित्र नीचे दिया गया है। संकेत बॉक्स की सहायता से पौधों के विभिन्न भागों को पहचान कर इनके नाम क्रम अनुसार अपनी कॉपी में लिखिए। सो ये आपका संकेत बॉक्स है, इसमें से आप देखेंगे और इनका जो नाम है वो लिखेंगे। सो ये क्या है, हमारी पत्तियां हैं, ये है हमारा फूल, ये तना है, ये फल है और ये जड़ है। ठीक है, बैंगन है, यहाँ पर देखो बैंगन उग रही है और देखो यहाँ पर इसे हम फूल कहते हैं, फूल भी उगता है एक पौधे में। और साथ ही साथ ये जो है पत्तियां होती हैं, ये जो होता है ये तना होता है। तने के सहारे से ही जो एक प्लांट होता है वो पूरा खड़ा रह पाता है। और जड़, जड़ प्लांट को खड़े रखने में बहुत ज़्यादा सहायक होती हैं। जड़ अगर अंदर मिट्टी में इतनी अच्छी तरीके से दबी होती हैं जिससे पौधा टूटने के कम चांसेस होते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, उसके बाद है आपका प्रश्न नंबर दो। बच्चों, जिस तरह हमारे शरीर के अंगों के अलग-अलग कार्य होते हैं, ठीक वैसे ही पौधों के भाग भी पौधों को जीवित रखने के लिए कार्य करते हैं। नीचे दिए गए पौधों के भागों का उनके सही कार्य से मिलान कर अपनी कॉपी में लिखिए। तो इसको हम कर लेंगे। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी हमारे चैनल पे होने वाले स्पीच कंपटीशन के बारे में। स्पीच कंपटीशन, इसमें आपको स्पीच बोलनी है और किस पर बोलनी है, कैसे बोलनी है, उसके लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई वीडियो पर जाइएगा और उसे देख लीजिएगा। इस बार आप जितनी भी स्पीच की वीडियोस हमारे पास आएंगी, जितने भी बच्चे हमें स्पीच की वीडियोस भेजेंगे, सभी की वीडियोस हमारे चैनल पर अपलोड की जाएंगी। और साथ ही साथ इस बार कंपटीशन में दस टॉप टेन विनर्स चूज किए जाएंगे, जिन सभी को इनाम दिए जाएंगे। ठीक है, तो जल्दी से जल्दी स्पीच कंपटीशन में हिस्सा लीजिए। डिस्क्रिप्शन की लिंक में जाइए और वहां पर स्पीच कंपटीशन की सारी जानकारी पता कर कर हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर या ईमेल आईडी पर स्पीच कंपटीशन के वीडियो सेंड करना शुरू कीजिए। हमारा व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में दी गई वीडियो में ही बता रखा है, तो ज़रूर देख लीजिएगा। अब हम करते हैं अपने प्रश्न नंबर दो को worksheet को कंटिन्यू करते हुए।
पौधों के भाग यहाँ दे रखे हैं, पौधों के कार्य इसमें दे रखे हैं। हम लोगों को पौधों के भाग को पौधों के कार्यों से जो है मैच करना है। सो, सबसे पहले हैं जड़ें यानी रूट्स। तो जड़ों का क्या कार्य होता है, पहले सारे कार्य पढ़ते हैं, फिर जो हमें सही लगेगा उससे हम लोग मैच करेंगे। बीजों की रक्षा करते हैं, इससे एक नया पौधा बनता है। पौधों के लिए मिट्टी से पानी व पोषक तत्व लेती है। पौधों को सीधा खड़े रखने में सहायता करती है। पौधों के लिए भोजन बनाती है। सो इसका सही उत्तर आपका रहेगा सी, पौधों के लिए मिट्टी से पानी व पोषक तत्व लेती है। उसके बाद है तना। तने की बात की जाए, अगर तना ही नहीं होगा तो पौधा सीधा खड़ा कैसे रहेगा? तो इसका काम होता है पौधे को सीधा खड़े रखने में सहायता करना। पत्तियां, तो अब हम साथ साथ लिखते जाते हैं। जैसे वन को हमने सी से मैच किया है तो सी के आगे हम लोग वन लिख देते हैं। इससे हमें ये पता रहेगा कि वन ये जो है सी वाला ऑप्शन वो वन का है। इसी तरीके से हम लिखते जाते हैं। सेकंड को हमने डी से मैच किया है तो डी के आगे हम सेकंड लिख देते हैं। ठीक है, इससे आपको इजी रहेगा मैचिंग करने में। अब सी है पत्तियां, तो पत्तियों का सबको पता है पौधों के लिए भोजन बनाने में पत्तियां ही सहायक होती हैं। सो ये हो गया थर्ड। उसके बाद है आपका फल। फल बीजों की रक्षा करता है। ठीक है, उसके बाद है बीज। बीज से एक नया पौधा बनता है। तो इस तरीके से आप लोग मिलान कर लेंगे और worksheet आपकी यहीं कंप्लीट होती है। आशा करती हूँ आपको समझ आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।